दोस्तों आप सब के query के साथ मैं आपका दोस्त कृष्णमूर्थी आप सभी का स्वागत करता हूँ Learning Mirror YouTube चैनल में आज मैं आपके जिरोधा के वो shortcut keyword बताऊंगा जिससे आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा वीडियो अच्छा लगए तो पर like कर दें, subscribe कर दें और share कर दें अभी आप जो है जैसे यहाँ पर orders, holdings, positions में जाके देखते हैं कि आपका जो है क्या profit and loss चल रहा है आप जो है अभी सारा काम manually करते हैं चाहे वो orders में जाना हो, holdings में जाना हो या फिर positions में जाना हो, या फिर आपको buy and sell का order place करना हो तो ये सारे orders जो हैं, बस एक आप keyword से place कर सकते हैं तो वीडियो देखते नहीं और सीखते नहीं अगर आपको dashboard देखना है तो A प्रेस करें A जैसे ही आप प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपका dashboard चलाएगा इसके बाद आपको orders देखने के लिए क्लिए क्लिए करना है प्रेस ओ करना है, ओ प्रेस करेंगे तो orders में जो भी आपका order भी pending में है या फिर जो भी order आपका execute हो गया है वो आपको यहाँ पर सब कुछ दिख जाएगा अगर आपको holdings के go stock देखने है तो H दबाए H दबाते ही सारे holding से stock चले आएगे अगर आपको intraday trade देखना है कि आपने intraday में कौन सा trade किया है और profit and loss क्या हो रहा है उसमें तो उसके लिए आपको दबाना है P P दबाएगे तो positions में चले आएगे जो भी आपका intraday orders है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा चाहे वो profit और loss हो तो यहाँ पर आपको सब कुछ यहाँ पर आटोमेटिक दिख जाएगा तो यहाँ पर देखे मेरा दो जो positions अभी open है बजास finance का और माडूती का तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर देख लिए जो होड़ा है जो मैंने profit बुक किया वो यहाँ पर देख लिए हीरो मोटो कॉप में 28.60 और यहाँ पर अल्टाक सिमें 16.55 तो यहाँ पर आपको profit दिख जाएगा दो positions जो open है आपको यहाँ पर दिख जाएगे और यहाँ पर आपको यह closed वाले में देखें 0-0 जो 0 positions है वो आपका closed हो गया मत्ताब उसको आपको कुछ करने की जोड़त नहीं है यहाँ पर जो plus one है वो आपका buying में है अगर minus one होता तो यह आपका selling में होता यह बात का ध्यान रख लेंगे और यहाँ पर देखें मिस लिखा हुआ है मिस मतलब intraday आपको आज के आज ही positions close करना है अगर जिरोदाय स्कॉइड आफ करती है तो आपको 50 रुपीज प्लस GST पर script देना होगा पर script मतलब बजाज finance एक script हो गया मारुती दूसरा script हो गया अगर वो जिरोदाय स्कॉइड आफ करती है तो मुझे 120 रुपीज एक्स्टा पर करना परेगा जो आपने utilize margin किया वो यहाँ पर आपको दिख जाएगा सब कुछ यहाँ पर आपको दिख जाएगा अगर आपको profile देखना है तो I दवाएं और आपको edit करना है कुछ यहाँ पर तो J दवाएं इसे करके आप चूज कर सकते हैं तो मानलो मुझे ITC करना है तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर देखिए मैं ITC पर चला गया ITC यहाँ पर चला गया मुझे कुछ नहीं करना सिर्फ B पर क्लिक करना है अब ही आपको margin दिख जाएगा अभी आपको margin रिफ्रेस करता हो तो यहाँ पर देखिए अभी margin रिफ्रेस नहीं हो रहा यहाँ पर आपको margin दिख जाएगा आप एक बात ध्यान रखें जो स्टॉक आपको लेना है आप चले जाए उस पर मैंने ITC पर चला गया बी पर क्लिक किया यहाँ पर देखें मिस आ गया cnc आ अब quantity पुट कर दें जितना quantity आपको लेना है मैंने 2 पुट किया इंटर प्रेस कर दिया जैसे इंटर प्रेस के देखें complete होगे मैं ITC 2 quantity at 201.5 पर तो मुझे कुछ नहीं करना अब क्या करना है मुझे orders देखना है तो क्या करना है ओ दबाना है ओ दबाते ही orders में चला जाओंगा यहाँ पर देखें आपका ITC जो है यहाँ पर दिख रहा है अब मुझे देखना है positions में कि मेरा day का profit and loss क्या हो रहा तो क्या दबाना है इसके लिए P जैसे ही मैं P प्रेस क क्लिक करें यहाँ पर देखें convert का option आ अगर आपको Interaday to delivery hold करना है तो लेकिन आपको Interaday मही निकालना है तो आपको क्या करना होगा आपको यहां पर देखें Sell करने का मैं तरीका बताऊंगा, आप वेट कर लें, जैसे ही आप P प्रेस करेंगे, आपका जो भी इंट्राडे का पोजिशन से, आपको यहाँ पर दिख जाएगा, ऊपर में जो है वो ओपन पोजिशन है, और निक्चे में जो है वो अपको यहाँ पर दिख जाएगा, और यह देखें, दो तीन कॉंटिटी जो है, वो अभी मेरा उपन में है, जो 00 हो गया, वो closed है, तो मैं एक क्लिक करता हूँ, डैसबोड पे चलाया मैं, अब मुझे जो मैंने लिया हुआ था MIS में, उसको सिल करना है, उसके लिए दो तरीके हैं, क्या करें, आप तो पोजिशन क्या मैं बताना हूँ क्या है, आप A पे प्रेस कर दें, A पे प्रेस करके आप डैसबोड पे चले आए, अब क्या करें, आप फिर से उपर और नीचे वाला एडो से watch list में चले जाए, ITC पे, अब आपको क्या प्रेस करना है, S, B for Buying, S for Selling, तो मैंने S प्रेस किया, यहां प कॉंटिटी सेल करूँगा, तो क्या लेगा, नहीं लेगा, क्योंकि मेरे holdings में one quantity है, तो माल लो यहां पर मैंने 2 quantity होता, तो क्या होता, जो मैंने यहां पर sell किया है, वो MIS में sell किया है, जो यहां पर मैं sell करना हूँ, CNC में sell कर रहा हूँ, मतलब दो अलग-अलग order हो गए, पहला CNC वाला जो आपका delivery का है, दूसरा intraday वाला, तो यह क्या होगा, 3.30 से पहले automatic squared off हो जाएगा, और मेरा CNC वाला है, वो holding में stock होता, तो holding से निकल जाता है, जिस product में आपने buy किया, उस product में sell करें, मतलब MIS में आपको sell करना है, समझ गए, cancel कर दें, MIS एकवा select कर लिए, आपने क्या करना है, आपको arrow से, ITC से select करना है, ITC वे चले गए, S प्रेस करें, देखें, MIS आ रहा है, आपको quantity 2 प्रेस करें, और enter कर दे, market rate में आपका sell हो गया, 201.35 पे, अब आपको जाना कहा है, orders में जाना है, तो orders में जाने के बाद, यहाँ पर देखें, ITC आपका sell हो 201.35, मैंने लिया था 201.50, मतलब 30 पैसे का loss, आपको देखना कहा है, P दवाना है, P प्रेस करना है, जैसे आप P प्रेस करेंगे, यहाँ पर देखें, 30 पैसे का loss दिखा रहा है, minus 30 पैसे का ITC, और यह 0 हो गया quantity, मतलब आपका sell हो गया, तो अब समझ गे, B से buy, S for sell, अगर यहाँ पर देखें, मैंने ITC, चूज कर लिया, इसके बाद आपको D use करें, D for Dera, तो यहाँ पर देखें, आपको offer price and bid price दिख रहा होगा, यह आपका seller का price है, यह आपका buyer का price है, तो जब भी आप stock buy करते हैं, यह दोनों price देख लें, इस दोनों price में जाड़ा difference नहीं होना तो मतब क्या हुआ, तो market depth देखना आ गया आपको, कुछ करने के जुरूत नहीं है, D press करना है, इसके बाद अगर आपको चार्ट open करना है, तो open कैसे करना है, C दवाएं, C for Calcutta, जैसे ही C दवाएंगे, यहाँ पर देखें, चार्ट आपका open हो गया, तो यहाँ पर देखे स्विच करना है, तो आप स्विच कैसे करते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, ऐसे करते हैं, अगर आपको यह यूज नहीं करना, navigation, तो कीवर्ट से कैसे यूज कर सकते हैं, आप प्रेस करने Ctrl, Shift और 1, 2, 3, 4, 5, आप ऐसे जा सकते हैं, इसके लिए करना है, Ctrl और Shift एक साद दवाएं, उसके ब अगर आप जायागा, O4 आपका ओडरस आजाएगा, H4 आपका holdings चलाएगा, P4 आपका जो positions है, internet है का वो चलाएगा, F प्रेस करेंगे तो funds चलाएगा, I प्रेस करेंगे तो आपका profile है वो चलाएगा, इसमें अगर आप J प्रेस करते हैं, तो आपका password reset करने के लिए, या प चार्ट जो है वो open हो जाएगा, अगर आपको कोई watch list से stock delete करना है, तो उस stock पे चले जाएगा, और DEL का option delete का, बटन वो प्रेस करने, आपका stock delete हो जाएगा, और अगर आपको watch list change करना है, तो shift, ctrl प्रेस करने एक साज, और 1, 2, 3, 4, 5, आपकोई साभी watch list चूज कर सकते हैं, तो यह आपका shortcut है, इसको आप use करें अपने trading में, और अपने trading को आसान बनाए, तो बस यही था trading और demand account link जो वीडियो को description में है, अगर दोस्तो help और support चाहिए, तो courses करें, उसी link से trading और demand account open करें, क्योंकि अगर आप उस link से trading और demand account open करते हैं, तभी मैं आपका help कर पाऊंगा तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर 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 आपको यह वीडियो अच्छा